Hello guys, angel one के अंदर stop loss kaise lagaye, आप बिगिनर्स हो, आपको नहीं आता, मैं इजी वे में समझाऊंगा इस पाँच मिनट की या चार मिनट की वीडियो में। बस आपको ये वीडियो पूरा कंप्लीट देखना, उसके बाद आपका कभी भी लॉस नहीं होगा। स्टॉप लॉस का मतलब होता है जो लॉस होने वाला ज़्यादा होता है आप उसमें स्टॉप लॉस लगा देते हो, जहाँ पे ज़्यादा लॉस होने के चांसेस रहते हैं वो कम हो जाते हैं। तो ये इसका बेनिफिट है। तो ये फंक्शन कैसे काम करता है angel one के अंदर, स्टॉप लॉस कैसे लगाते, वीडियो एंड तक पूरा देखना, मैं आपको लाइव बताने वाला हूँ, ठीक है। आप जैसे ही angel one एप्लीकेशन ओपन करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब सपोज कि आपने एक शेयर जो है बाय कर लिया। अब मैं आपको यहाँ पे बाय करके बताता हूँ पहले। अब ये पीएनजी का मेरे को स्टॉक बाय करना है तो यहाँ पे नीचे बाय के ऑप्शन पे मैं टैप करता हूँ और यहाँ पे गाइस डिलीवरी के अंदर मैं एक शेयर बाय कर लेता हूँ मार्केट रेट पे, ठीक है, और कंफर्म पे टैप करता हूँ तो ये शेयर जो है बाय हो गया है। अब देखिए गाइस यहाँ पे new update आया है तो पूरा इंटरफेस चेंज हो गया है। अब अगर आपने डिलीवरी के अंदर शेयर बाय करा है तो यहाँ पे देखिए पोजीशन में दिखाई देगा, ठीक है, और पोजीशन में दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब चौबीस घंटे के बाद वो पोर्टफोलियो में आपको दिखाई देगा अगर आप स्टॉप लॉस लगाते नहीं हो या एग्जिट नहीं करते हो, ठीक है। अगर डिलीवरी में करते हो तो आपको ये आज ही यहाँ पे पोजीशन में मतलब दिखाई देगा और आज ही हट जाएगा ये साढ़े तीन बजे से पहले, ठीक है। और अगर आपको इसमें स्टॉप लॉस लगाना है तो आपको सिंपल इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे देखिए नीचे आपको ऑप्शन आ जाएगा स्टॉप लॉस, आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद अपनों ने कितनी क्वांटिटी ली है, मतलब एक क्वांटिटी ली है अपनों ने, ठीक है। एक यहाँ पे आपको उस नंबर ऑफ शेयर में डाल देना है, जितने शेयर पर आप स्टॉप लॉस लगाना चाहते हो उतने पे लगा सकते हो। हमने डिलीवरी के अंदर लिए तो डिलीवरी सिलेक्ट कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए गाइस स्टॉप लॉस का ऑप्शन आ रहा है जो ये रहा। अब आपको इसको सिंपली ऑन करना है और यहाँ पे ध्यान से समझने वाली बात है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मार्केट प्राइस चल रही है गाइस 170.91 या फिर 96 86 ऐसा कुछ अप डाउन हो रहा है, ठीक है, पॉइंट। अब यहाँ पे देखिए स्टॉप लॉस लगाने के बेनिफिट ये है, यहाँ पे ट्रिगर प्राइस और लिमिट प्राइस का ऑप्शन दिया हुआ है। लिमिट के अंदर लिमिट चूज करके ही आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो यहाँ पे लिमिट पे टैप करना पहले आप, फिर यहाँ पे ट्रिगर प्राइस जो होता है वो आपको ऊपर यहाँ पे डालना है कि सपोज एक सौ सत्रह रुपये यहाँ पे चल रहा है और आप चाहते हो कि आपका जो लॉस है ज़्यादा नहीं हो, तो आप यहाँ पे जैसे कि एक सौ बारह रुपये डाल दोगे। जैसे ही ये प्राइस, अगर आप एक मतलब फ़ोन यूज़ नहीं करते हो, अगर ये प्राइस एक सौ सत्रह पे से एक सौ बारह रुपये आता है तो ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए लिमिट प्राइस का भी ऑप्शन दिया हुआ है नीचे, ट्रिगर प्राइस आपको 12 रखना है, आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो और लिमिट प्राइस जो है उससे कम ही रख सकते हो, आप ज़्यादा नहीं रख सकते। तो लिमिट प्राइस आप जैसे कि 112 है तो 2-3 का फासला रखना। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे 111 सिलेक्ट कर लिए। ये इसीलिए कि अगर मार्केट अचानक से नीचे आता है तो वो मतलब स्टॉक जो होता है वो लिमिट प्राइस और मतलब ट्रिगर प्राइस के बीच में एग्जीक्यूट हो जाएगा पहले ही। अगर आप केवल बोथ are same रखते हो तो हो सकता है कि 112 पे वो एग्जीक्यूट ना हो, ठीक है। तो आप उसको थोड़ा लिमिट प्राइस जो है वो थोड़ा कम रखना। यहाँ पे मार्केट रेट का ऑप्शन भी दिया हुआ है। मार्केट रेट में क्या होता है कि जो प्राइस है उस पर आप सेल कर सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पे लिमिट का ऑर्डर नहीं दिखाई देगा। मार्केट रेट में आप एक ही प्राइस सेट कर सकते हो, जिसमें कि क्या होता है कि अप एंड डाउन होता है तो एग्जीक्यूट आगे पीछे हो जाता है। तो आप लिमिट प्राइस लगा के ही जो है सेल मतलब स्टॉप लॉस लगाना तो बेटर रहेगा, ठीक है। अब सपोज के मुझे ये प्राइस जो है मैं चाहता हूँ कि 15 पे आके एग्जीक्यूट हो जाए, ज़्यादा मत लगाना, नहीं तो क्या होगा कि अगर आप स्टॉप लॉस लगाते हो और सपोज के साढ़े तीन बजे के पहले वो प्राइस एग्जीक्यूट नहीं हुई तो जो ये स्टॉप लॉस लगाया आपने ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा और आपका जो भी स्टॉक है वो ऑटोमेटिकली सेल आउट हो जाएगा ब्रोकर के थ्रू। तो इस बात का ध्यान रखना कि आसपास का ही स्टॉप लॉस लगाना अगर आप डिलीवरी के अंदर स्टॉक खरीद रहे हो या फिर इंट्राडे के अंदर खरीद रहे हो। अब ये मैंने लिमिट सेट कर दी है। अब यहाँ पे प्लेस सेल ऑर्डर का ऑप्शन आ रहा है, आपको सिंपली इस पर टैप करना है और कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद देखिए पहले यह पोजीशन में बता रहा था, पोजीशन में तो अभी है, लेकिन यहाँ पे ऊपर ऑर्डर्स में ये आ चुका है, ठीक है, ऑर्डर्स में ये शेयर आ चुका है, ये देखिए। अब यहाँ पे क्यों दिखाई दे रहा, जब तक इसकी प्राइस एक पंद्रह नहीं हो जाती ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। यहाँ पे देखिए एग्जीक्यूट का ऑप्शन है, एग्जीक्यूट पे टैप करा, शेयर बाय तो हो गया है लेकिन ये पेंडिंग इसीलिए बताया क्योंकि ये सेल नहीं हुआ है, अभी ऑर्डर लगा हुआ है यहाँ पे। अब जैसे ही 115 इसकी प्राइस आएगी ये सेल आउट हो जाएगा। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं। अब गाइस क्या होता है कि प्राइस इसकी अगर सपोज के एक सौ पच्चीस रुपये हो गई तो आप इस पर टैप करना और यहाँ पे देखिए एडिट ऑर्डर का ऑप्शन दिया हुआ है, आप इस पर टैप करना और यहाँ पे 125 हो गई तो 120 का आप स्टॉप लॉस लगाना और नीचे कंफर्म कर देना, तो ये क्या टाइम टू टाइम अपडेट हो जाएगा। और अगर आप कैंसिल करना चाहो तो यहाँ पे देखिए कैंसिल का भी ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप कैंसिल भी कर सकते हो और आप ऐसे ही बेनिफिट उठा सकते हो स्टॉप लॉस का, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि angel one के अंदर स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं और इसके कितने बेनिफिट है। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना। Thank you for watching this video.